जय हिंद साथियों, नमस्कार। ट्रिपल सी लक्ष्य बैच की आज दसवीं क्लास है, जहां पर ट्रिपल सी एग्जाम के रियल क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, इसीलिए क्लास को आप लास्ट तक सभी लोग अटेंड कीजिएगा। दोस्तों, जिनका भी ट्रिपल सी का एग्जाम नवंबर दिसंबर 2021 में है, वो हर शाम साढ़े सात बजे ट्रिपल सी लक्ष्य बैचेस की इन क्लासेस को अटेंड करते रहें। साथ ही साथ ट्रिपल सी एग्जाम से पहले आप सभी लोग Abhay Excel Computer की ट्रिपल सी की महामैराथन क्लास को जरूर देख लीजिएगा। आपके लिए वह क्लास काफी इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट्स के रिव्यूज आप कमेंट बॉक्स में चेक कर सकते हैं, उसके बाद क्लास को आप जरूर देखिएगा। ट्रिपल सी एग्जाम में libre office के क्वेश्चंस काफी ज्यादा पूछे जाते हैं और उन सभी यूनिक क्वेश्चंस का कलेक्शन आपको हमारी libre office की महामैराथन क्लास में मिल जाएगा, जिसके लिए चैनल को आप विजिट कर लीजिए, वहां से उस क्लास को आप अटेंड कर लीजिएगा। साथ ही साथ ट्रिपल सी की ई बुक की लिंक वीडियो के नीचे दे रखी है, जहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट 2000 क्वेश्चंस का कलेक्शन आपको मिल जाएगा, जहां पर chapter wise MCQs, model paper, full form, line की command, founder name, Libre Office की शॉर्टकट कीज, ट्रू फॉल्स के क्वेश्चंस, एक कंप्लीट पैकेज मैंने दिया है, जिसको पढ़ के आप ट्रिपल सी एग्जाम को टॉप कर सकते हैं। तो वीडियो के नीचे लिंक है, वहां से आप उसे डाउनलोड कीजिएगा। साथ ही साथ आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं कि सर बेसिक से कैसे हम तैयारी करें, जिसके लिए हमने लॉन्च किया है ट्रिपल सी का फ्री क्रैश कोर्स, जिसके लिए आप विजिट कर लीजिए www.abhayexcel.com। यहां पर आपको मिल जाएगा कोर्सेज का सेक्शन। यहां पर क्लिक करके आप अपने आप को कोर्स में एनरोल कर सकते हैं और पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। libre office का पूरा थ्योरेटिकल पार्ट भी आपको यहां पर मिल जाएगा, कैसे एनरोल करना है यहां पर दिया है, और यहीं से आप मॉक टेस्ट वगैरह भी देकर अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये क्लास। पहला क्वेश्चन है ईथरनेट फ्रेम कॉन्सिस्ट ऑफ। इन सभी प्रश्नों को आप सभी लोग मॉक टेस्ट के रूप में लेते रहिए और कमेंट बॉक्स में आंसर देते रहिए। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो बताइए ईथरनेट फ्रेमवर्क किसके होते हैं, मीन्स किसके माध्यम से बने होते हैं या किसके सहयोग से कार्य करते हैं। MAC and IP both addresses से, मीन्स मैक एड्रेस और आईपी एड्रेस के सहयोग से, not the MAC and IP address, बिना आईपी एड्रेस और मैक एड्रेस के, आईपी एड्रेस से या फिर मैक एड्रेस से। तो बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर।
ट्रिपल सी एग्जाम में मैक और आईपी का फुल फॉर्म पूछा जाता है। प्रीवियस में मैंने आपको बताया है कि मैक का फुल फॉर्म और आईपी का फुल फॉर्म क्या होता है। मैक का मतलब मीडिया एक्सेस कंट्रोल और आईपी का मतलब इंटरनेट प्रोटोकॉल होता है। मैक एड्रेस को हम चेंज नहीं कर सकते, जबकि आईपी एड्रेस को हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, मैक एड्रेस, ठीक है ना। Ethernet frame consist of MAC address. अब नेक्स्ट, क्या लाइनक्स और विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम में libre office का इस्तेमाल किया जा सकता है? बताइए, क्या libre office का उपयोग हम लाइनक्स और विंडोज दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम में कर सकते हैं? ट्रू या फॉल्स? तो यह आपका बिल्कुल ट्रू है, क्योंकि लाइनक्स आपका एक ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है जिसका उपयोग आप विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम और लाइनक्स दोनों में कर सकते हैं। विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? आपका एक single user multitasking operating system है, वहीं लाइनक्स आपका multi user multitasking operating system होता है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्वतंत्र दुर्भावनापूर्ण कार्यक्रम है जिसे किसी भी मेजबान कार्यक्रम की आवश्यकता नहीं होती है? बताइए, which of the following is an independent malicious program that need not any host program? Trap doors, viruses, Trojan horse या फिर वॉर्म। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो वायरस आपके क्या हैं? एक ऐसे स्वतंत्र दुर्भावनापूर्ण कार्यक्रम होते हैं जिसे किसी भी मेजबान कार्यक्रम की कोई आवश्यकता नहीं होती है। Option second is right. अब नेक्स्ट, एसएमटीपी का प्रयोग किस प्रकार के संदेश भेजने के लिए किया जाता है? उपयोगकर्ता टर्मिनल से, from user mail box means user mail box से, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। एसएमटीपी का फुल फॉर्म आप सभी लोग जानते हैं। इसका फुल फॉर्म होता है simple mail transfer protocol, means एक ऐसा प्रोटोकॉल जिसका उपयोग मेल भेजने के लिए किया जाता है। और यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option C, both A and B, क्योंकि from the user terminal, user terminal से संदेश भेजने और मेल बॉक्स से भेजने दोनों का कार्य यहां करता है। अब next, what is blog? Blog क्या है? An online data diary, an article, an instant message या फिर इनमें से कोई नहीं। आप सभी लोग वेबसाइट abhayexcel डॉट कॉम को विजिट करके वहां पर ब्लॉग का सेक्शन है, वहां से आप पूरी तैयारी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। यहां पर पूछा है ब्लॉग क्या है। जैसे आप सभी लोग अपनी डायरी लिखते हैं वैसे ही ब्लॉग क्या है आपका एक ऑनलाइन डेटा डायरी होता है। ऑप्शन फर्स्ट is right. अब नेक्स्ट, किस बैंक ने सबसे पहले म्यूचुअल फंड की शुरुआत की थी? एसबीआई, आईसीआईसीआई, डीसीबी या ओरिएंटेड बैंक? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फर्स्ट, एसबीआई ने सबसे पहले म्यूचुअल फंड की शुरुआत की थी। एसबीआई का मतलब क्या हो गया? State bank of India. अब नेक्स्ट, एसटीपी केबल की अधिकतम लंबाई कितनी होती है? 200 मीटर, 100 मीटर, 500 मीटर या फिर 700 मीटर? बताइए एसटीपी, ठीक है ना। एसटीपी का फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में काफी ज्यादा पूछा जाता है, तो बताइए एसटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। एसटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है, एसटीपी का उपयोग कहाँ होता है, दोनों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने सुना है यूटीपी के बारे में, एसटीपी के बारे में, फाइबर ऑप्टिकल केबल के बारे में, कोएक्सियल केबल के बारे में, मींस गाइडेड मीडिया और अनगाइडेड मीडिया के अंतर्गत आपको मिलता है एसटीपी का ऑप्शन, ठीक है ना। और यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है ना। दोनों आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन फर्स्ट is right, ठीक है। अब नेक्स्ट, libre office इंप्रेस में किस मेनू के अंतर्गत स्लाइड सॉर्टर कमांड पाया जाता है? बताइए स्लाइड सॉर्टर कमांड किस मेनू के अंतर्गत मिलता है? फाइल, टूल्स, व्यू या फिर एडिट? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा व्यू मेनू के अंतर्गत स्लाइड सॉर्टर कमांड हमें मिल जाती है। यहां पर देखिए ये आपकी ओपन है libre office इंप्रेस और यहां पर व्यू पे आप जाइए तो व्यू के अंतर्गत आपको normal view, outline view, notes और स्लाइड सॉर्टर का ऑप्शन यहां पर आपको मिल जाता है। तो ऑप्शन थर्ड is right. अब नेक्स्ट, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में निम्न में से किस प्रोटोकॉल का प्रयोग किया जाता है? वीओआईपी, यूडीपी, पीओपी या बीजीपी? बताइए वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के लिए निम्न में से किस प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन फर्स्ट, वीओआईपी प्रोटोकॉल का उपयोग करते हैं। वीओआईपी का फुल फॉर्म क्या है, यह भी ट्रिपल सी एग्जाम में काफी पूछा जाता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है voice over internet protocol. Internet के माध्यम से जिन भी समस्या का समाधान आप करते हैं या इंटरनेट पर जिन भी माध्यम से आप लोग आपस में बातचीत करते हैं, कॉलिंग करते हैं, वह वीओआईपी के माध्यम से होती है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा ई कॉमर्स और ई बिजनेस के बीच सबसे यथार्थवादी संबंध है? E commerce is a different name for e business. E commerce e business के लिए एक अलग नाम है। E commerce is a subset of e business. E commerce e business का एक सबसेट है। E business is a subset of e commerce means e business e commerce का सबसेट होता है, या e commerce has no overlap with e business. बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा e commerce is a subset of e business, ठीक है ना, ऑप्शन बी is right. अब next, what is email? Email क्या है? Printing technique, SMS, message transfer technique using internet या none of the above. Email का फुल फॉर्म ही होता है इलेक्ट्रॉनिक मेल, मीन्स इलेक्ट्रॉनिक माध्यम से जो भी संदेश भेजे जाते हैं वह आपके ईमेल कहलाते हैं। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा message transfer technique using internet, means internet का उपयोग करके मैसेज भेजने की, मैसेज ट्रांसफर करने की एक टेक्निक होती है। अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा अनुभाग स्लाइड लेआउट में मौजूद नहीं है? टाइटल्स, लिस्ट्स, चार्ट या फिर एनिमेशन। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर्थ, एनिमेशन अनुभाग जो है वो स्लाइड लेआउट में मौजूद नहीं है। Option fourth is right. अब नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन एक सुरक्षित वेबसाइट का प्रतिनिधित्व करता है? H T T P S S, H T T P S, H T T P S P या इनमें से कोई नहीं। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, H T T P S. अभी आपको बताया था मैंने एच टी टी पी एस के बारे में। एच टी टी पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है? Hyper text transfer protocol secure, ठीक है ना। एच टी टी पी का फुल फॉर्म जानते हैं आप सभी, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, और एस यहां पर सिक्योर को रिप्रेजेंट करता है। अब नेक्स्ट, रूपरेखा स्तर शैलियों का उपयोग करके बदला जा सकता है। The outline levels styles can be alter using, means निम्न में से किसका उपयोग करके आउटलाइन लेवल स्टाइल को हम चेंज कर सकते हैं? Customise page, position page, slider page या रिवर्सिबल पेज। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर? तो कस्टमाइज पेज का उपयोग करके हम रूपरेखा स्तर शैलियों का बदलाव कर सकते हैं। अब नेक्स्ट, मोनोस्पेस फॉन्ट में सभी कैरेक्टर की चौड़ाई समान रहती है, फॉल्स या फिर ट्रू। बताइए क्या जब हम मोनोस्पेस फॉन्ट का उपयोग करते हैं तो वहां पर सभी कैरेक्टर्स की चौड़ाई एक समान होती है?
तो बिल्कुल सही है, ऑप्शन फर्स्ट इज राइट। अब नेक्स्ट, न्यूज सर्वर किसके द्वारा सभी जानकारी न्यूज पढ़ने वालों को प्राप्त कराता है? एनएनटीपी, न्यूज, एचटीटीपी या फिर एफटीपी? बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। कौन सा न्यूज सर्वर जिसके द्वारा सभी जानकारियां जो हैं वो न्यूज पढ़ने वालों के पास पहुंचती हैं? तो क्या होगा इसका राइट आंसर? तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा option first, network news transfer protocol. Full form भी एग्जाम में काफी पूछा जाता है इसका, तो नेटवर्क न्यूज ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। अब नेक्स्ट, वह स्थान जहां सभी प्रकार के ईमेल संदेशों को व्यवस्थित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? इनबॉक्स, मेल बॉक्स, आउटबॉक्स या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऐसा स्थान जहां पर सभी प्रकार के ईमेल संदेशों को व्यवस्थित करने का कार्य किया जाता है उसे हम बोलते हैं मेल बॉक्स। अब ट्रिपल सी एग्जाम में एक क्वेश्चन यह पूछा जाता है कि मेल बॉक्स किससे मिलकर बना है, तो मेल बॉक्स आपका आउट बॉक्स और इनबॉक्स से मिलकर बना है। किससे? आउट बॉक्स और इनबॉक्स से मिलकर आपका बना हुआ है मेल बॉक्स। इनबॉक्स में क्या होता है, जो मेल आ रही हैं मीन्स आने वाली सभी मेल आपकी इनबॉक्स में स्टोर होती हैं। जो मेल जा रही है मीन्स वो सेंडिंग में है, प्रोसेसिंग में है, वो आपकी आउटबॉक्स में होती है, और जो भेजी जा चुकी है वह सेंट बॉक्स में आपकी स्टोर हो जाती है। ठीक है ना। अब नेक्स्ट, किसी फाइल में सम्मिलित कुल पंक्तियों, शब्दों और वर्णों को गिनने के लिए किस कमांड का उपयोग किया जाता है? Count W, W C count, W C या काउंट पी। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो किसी फाइल में कुल कितनी रोज हैं आपकी, कुल कितने कैरेक्टर्स हैं, कुल कितने वर्ड हैं, कितनी लाइनें हैं, इसको गिनना है तो इसके लिए किसका उपयोग करते हैं? ऑप्शन सी, डब्ल्यू सी का उपयोग करते हैं। Option C is right. अब नेक्स्ट, निर्माण के दौरान एक अर्धचालक चिप में एम्बेडेड प्रोग्राम को क्या कहते हैं? लाइववेयर, ह्यूमनवेयर, हार्डवेयर या फिर फर्मवेयर। बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर। तो यहां पर इसका राइट आंसर जाएगा ऑप्शन फोर्थ, उसे हम फर्मवेयर के नाम से जानते हैं। अब नेक्स्ट, छात्र जहां वर्चुअलाइजेशन संसाधनों का उपयोग करने वाले एप्लीकेशंस और सेवाएं वितरण नेटवर्क को क्या कहते हैं? Soft computing means soft computing, distributed computing, hybrid computing या क्लाउड कंप्यूटिंग। बताइए।
Students, where applications and service that use virtualization resources, what is the distribution network called? छात्र जहां पर वर्चुअलाइजेशन संसाधनों का उपयोग करने वाले एप्लीकेशंस और सेवाएं वितरण नेटवर्क को क्या कहते हैं? Soft computing, distributed computing, hybrid computing या क्लाउड कंप्यूटिंग। तो यहां पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, क्लाउड कंप्यूटिंग। तो आज की क्लास में बस इतने ही क्वेश्चंस। कल की क्लास आपके लिए स्पेशल क्लास होगी, तो कल भी क्लास को आप सभी लोग अटेंड कर लीजिए। साथ ही साथ रात 9 बजे की जो क्लास है वह आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहां पर triple C O level syllabus based पर ही यूपीपीएससी की क्लासेस चल रही हैं, तो उस क्लास को भी आप सभी लोग लास्ट तक जरूर अटेंड कीजिएगा। अगर आज की यह क्लास पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर दीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।